नमस्कार, मैं साक्षी MNS news live में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। देखते हैं उद्योग व व्यापार जगत की कुछ खास खबर। थोक में बिक रहा टमाटर चालीस रुपए किलो। नागपुर चुनाव के दौरान तीन दिनों तक बाजार बंद रहने के कारण सब्जियों के दाम आसमान पर रहे हैं। मंगलवार से बाजार में सब्जियों के दाम थोड़े कम हुए हैं, वहीं ग्राहक की भी बाजार से नदारद है। शुक्रवार के बाद बाजार खुलते टमाटर के दाम लगभग हजार रुपए प्रति पच्चीस किलो पहुंच गए थे। सब्जियों की आवक भी भरपूर थी। शनिवार को और रविवार को दाम ऊपर ही रहे, लेकिन सोमवार के बाद दाम में थोड़ी गिरावट दर्ज की गई है। मंगलवार को टमाटर के दाम सात सौ से आठ सौ पचास रुपए प्रति पच्चीस किलो रहे। थोक में टमाटर पैंतीस से चालीस और खुदरा में पचास से साठ रुपए प्रति किलो की दर से बिक रहा है। बाजार में टमाटर छिंदवाड़ा और राजस्थान से आ रहा है। बाजार में लोकल और बाहरी क्षेत्र से सब्जियां आ रही है। लोकल में चवला, फल्ली, भिंडी, बैंगन आदि आ रहा है, जबकि नंदुरबार से गवाल फल्ली, जगदलपुर और दिल्ली से हरी मिर्च और करेला की आवक हो रही है। फिलहाल बाजार में लोकल सब्जियों की आवक बहुत कम हो रही है। अगस्त के बाद से आवक बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। बारिश के बाद शुरू होगी अचार के आम की आवक। बाजार में आम की शुरुआत हो गई है, लेकिन अब भी अचार का आम बाजार में आने का नाम नहीं ले रहा है। जून माह में बारिश शुरू होते ही बाजार में अचार के आम की आवक शुरू हो जाएगी। अभी थोक बाजार में कैरी बीस रुपए प्रति किलो बिक रही है। गर्मी के कारण घटे अंडे के दाम। आमतौर पर देखा जाता है कि सब्जियों के दाम बढ़ने पर अंडों की मांग भी बढ़ जाती है, लेकिन अभी अंडों के दाम लगातार घट रहे हैं, जबकि देखा जाए तो बाजार में अंडों की आवक काफी कम हो रही है। बाजार में अंडा तीन सौ बीस रुपए प्रति सौ नग के हिसाब से बिक रहा है और आवक भी घटकर तीन लाख अंडों की हो गई है। सर्दियों के मौसम में बारह से तेरह लाख अंडों की रोजाना आवक होती है। बताया जा रहा है कि गर्मी बढ़ने पर अंडों का सेवन कम हो जाता है। यही कारण है कि आवक घटने पर भी दाम लगातार घट रहे हैं। तो MNS news live की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और इस channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।